और अब Cricket की बात करते हैं। IPL 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स को लगातार तीसरी हार का सामना करना पड़ा है। कल पंजाब के गेंदबाजों के खिलाफ जडेजा ब्रिगेड एक बार फिर से फेल होती हुई नजर आई। कल खेले गए आईपीएल के ग्यारहवें मुकाबले में पंजाब किंग्स ने चेन्नई को चौवन रनों से मात दी। एक सौ इक्यासी रनों का पीछा करते हुए चेन्नई की टीम 20 ओवर भी नहीं खेल पाई। पिछले सीजन में भी आपको याद होगा, प्लेऑफ के पहले चेन्नई लगातार तीन मैच हारी थी, लेकिन उसके बाद जबरदस्त वापसी करते हुए खिताब पर कब्जा कर लिया था। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे स्पोर्ट्स एडिटर संजय किशोर। संजय, यहाँ पर खिलाड़ियों की कमी महसूस हो रही है। यहाँ पर दीपक चाहर नहीं है, ऋतुराज गायकवाड़ जो है वो लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, सुरेश रैना की रैना की जो कमी है वो लगातार खल रही है, लेकिन ओवरऑल जो टीम में एक सामंजस्य देखने को मिलता है उसकी कहीं ना कहीं कमी नजर आ रही है। आप किस तरह से देख रहे हैं जो लगातार तीसरी हार हुई है चेन्नई की उसको?
देखिए अदिति, कोई टीम अगर 126 रन पर ऑल आउट हो जाती है और इस टूर्नामेंट में खास करके इस साल जो टूर्नामेंट हो रहा है उसमें सारे मैचेस में जिस टीम ने टॉस जीता है उसने पहले बॉलिंग की है और टारगेट का आसानी से पीछा कर लिया है, क्योंकि जो रात के वक्त होता है मुश्किल होता है बॉलिंग करना। तो उसके बाद टॉस भी जीता चेन्नई की टीम ने और मैच भी गंवा दिया। ऐसा बहुत कम, एक शायद ये दूसरा ही वाकया है इस, इस टूर्नामेंट की अगर हम बात करें तो। और सबसे करारी हार हुई है, दूसरी सबसे करारी हार हुई है चेन्नई की। पिछली बार वो मुंबई से हारे थे साठ रनों से, उसके बाद ये जो हार है सबसे बड़ी दूसरी हार कह सकते हैं। तो पूरे सामंजस्य की आपने बात की, टीम में बहुत बदलाव की जरूरत लगती है। हालांकि बहुत सारे सीनियर खिलाड़ी हो गए हैं, उम्र दराज, अगर हम अगर सही शब्दों शब्द का प्रयोग करें तो उम्र दराज खिलाड़ी हो गए हैं। रॉबिन उथप्पा हैं, अंबाती रायडू हैं, मोइन अली हैं। मोइन अली से बहुत ज्यादा उम्मीदें थी चेन्नई की टीम को, और खुद महेंद्र सिंह धोनी हैं। तो इन खिलाड़ियों ने पिछले पिछले टूर्नामेंट तक साबित किया है कि उम्र का इससे कोई ताल्लुक नहीं है इस आईपीएल में। लेकिन आईपीएल जो गेम है वो बिल्कुल बदल चुका है। अब जो टीमें हैं युवा खिलाड़ियों पर भरोसा करते हैं, युवा खिलाड़ी उतरते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं और एक रनों का अंबार खड़ा करते हैं।
बिल्कुल।
इसलिए सबसे ज्यादा ईशान किशन पर बोली लगाई थी जब ऑक्शन हुआ था तो। तो चेन्नई में बदलाव की जरूरत मुझे लग रही है, टीम को नए सिरे से बनाने की जरूरत है।
बिल्कुल।
सिर्फ दीपक चहर एक अगर टीम में नहीं है और कप्तान रविंद्र जडेजा कह रहे हैं कि उनकी कमी खल रही है, तो सिर्फ एक खिलाड़ी की बदौलत मैच नहीं जीते जाते।
जी। संजय, लेकिन जब आप बदलाव की बात कर रहे हैं तो एक बड़ा बदलाव कप्तानी में भी हुआ है।
खिला
महेंद्र सिंह धोनी अब कप्तान नहीं है। क्या रविंद्र जडेजा पर सवाल है यहाँ पर उनकी कप्तानी पर, या फिर धोनी का साया कहीं ना कहीं ऐसा है कि जडेजा ठीक से फैसले नहीं ले पा रहे हैं और इस वजह से कंफ्यूजन ज्यादा हो रहा है?
बिल्कुल आदित्य, कुछ जानकार जो एक्सपर्ट है Cricket के वो कह रहे हैं कि धोनी के रहने से वो इंडिपेंडेंटली फैसले नहीं ले पा रहे रविंद्र जडेजा, क्योंकि आपने मैदान पर भी देखा होगा, अगर मैच देखा होगा तो अधिकतर फील्ड के फील्ड का जो पोजीशन है वो महेंद्र सिंह धोनी फिट करते हैं, सेट जो फील्ड है वो महेंद्र सिंह धोनी सेट करते हैं, लेकिन वो शुरू से ही करते रहे हैं।
जी।
उनके साया में अगर आप नहीं पनप पा रहे हो तो उनकी गलती नहीं है, क्योंकि विकेट कीपर एक ऐसे पोजीशन पर रहता है जहां से वो फील्ड सेट कर सकता है अच्छी तरह से, और उनके अनुभव से फायदा उठाना चाहिए रविंद्र जडेजा को, न कि उनके साये में खुद को कमजोर पाते हैं।
बिल्कुल।
डिसीजन लेने की अगर जब बात है, उन्होंने कहा था जब वो कप्तान बनाए गए थे तो उन्होंने कहा था कि जब भी उनके मन में प्रश्न उठेगा वो महेंद्र सिंह धोनी के पास जाएंगे और उनसे सलाह मशवरा करेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं लग रहा है कि जो जडेजा भी साये से नहीं निकल पा रहे हैं, उनको फर्म डिसीजन लेने की जरूरत है। टीम मैनेजमेंट को यहाँ पर आगे आना होगा और उन्हें सख्त फैसले लेने होंगे। सिर्फ दीपक चहर के नहीं रहने से आप बहानेबाजी नहीं कर सकते।
बिल्कुल। जी।
और लगातार तीन मैच हारने के बावजूद वापसी का मौका है, तीन मैच कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। पहली बार जो चेन्नई की।
और हमने देखा ही था संजय कि पिछली बार किस तरह से बड़ा उलटफेर भी नजर आ रहा था और कोई बड़ी बात नहीं है कि इस बार भी हो सकता है कि चेन्नई वापसी करे, लेकिन कहीं ना कहीं लगातार तीसरी हार से खिलाड़ियों के हौसले जो हैं वो थोड़े पस्त तो होते ही। और जिस तरह से आपने भी कहा कि धोनी की जो मौजूदगी है, जो प्रेजेंस है उनकी, वही बहुत ज्यादा मायने रखती है, तो उसका फायदा टीम को यहाँ पर उठाना चाहिए। बहुत शुक्रिया संजय आपका इस तमाम जानकारी के लिए।